हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? भाई आप लोगों में से बहुत लोग जानते होंगे और भाई हमको स्पीकर्स का कितना ज़्यादा शौक है। अगर आप हम लोग के स्टूडियो में आओगे तो हर जगह आपको स्पीकर जरूर दिखेगा। इसका हम लोगों ने रिव्यू भी किया है और कुछ का रिव्यू नहीं कर पाए हैं और कुछ हमको ऐसा पसंद नहीं आया, लेकिन हम लोगों ने ये स्पीकर मंगवाया था TRIBIT का भाई StormBox Flow। और भाई ये एक स्पीकर नहीं, हम लोगों ने दो दो स्पीकर मंगाए, एक मेरा और एक मेरा दोस्त का है। तो भाई आज इसको हम टेस्ट करने वाले हैं, क्योंकि भाई टेस्ट तो ऐसे हम चार पाँच दिनों से कर रहे हैं और हमको ये लगा कि इस स्पीकर का जो रिव्यू है वो हमको बनाना चाहिए, क्योंकि भाई हम लोग ट्रैवल में जाते थे तो ये कुछ इतना बड़ा स्पीकर रहता था जिसमें बैटरी लगा हुआ है, लेकिन इसको कैरी करना हर जगह पॉसिबल नहीं होता था। तो हम लोगों ने एक छोटा सा स्पीकर मंगाया है और आज इसको दिखाने वाले कि इसमें क्या क्या फीचर और क्यों ये स्पीकर जो है यूनिक है। तो भाई एक स्पीकर तो हम ऑलरेडी टेस्ट किए हैं, वैसे तो दोनों स्पीकर टेस्ट किए हैं। वैसे बॉक्स में आपको दिखा देते हैं कि अंदर क्या क्या आता है। खोलोगे बॉक्स तो सबसे पहले लिखा हुआ आएगा टेक द बीट एनीवेयर। उसके बाद आपको सीधा स्पीकर मिल जाता है। स्पीकर जो है काफी वेट है और इसका काफी हेवी फील होता है स्पीकर। स्पीकर में देखोगे तो ऊपर पावर ऑन बटन है, ब्लूटूथ बटन है और काफी सारा और बटन वगैरह दिया गया है, जिसमें से प्ले पॉज ये सब सारा कुछ कर सकते हो। एक इक्वलाइजर का बटन है और एक जो है पेयरिंग का बटन है। दोनों स्पीकर एक साथ टी डब्ल्यू एस जैसा काम करता है। इसके अलावा एक केबल मिल जाता है और इस केबल का खूबी है कि type C to type C cable है, मतलब इससे आप फोन को भी चार्ज कर सकते हो। अगर स्पीकर पचास परसेंट से ज्यादा आपका चार्ज है तो आप इसको लगाओ और फोन में लगाओ, स्पीकर से आपका फोन भी चार्ज होगा। इसके अलावा अगर नीचे जाओगे तो एक मैनुअल मिलता है जिसमें कुछ कुछ है काम का, जो कि आप पढ़ोगे तो काम देगा, नहीं पढ़ोगे तो भी आपका कोई जरूरत नहीं है। तो इन सब चीजों को करते हैं साइड। सबसे पहली बात कि भाई इसका बिल्ड क्वालिटी आप देखो, अगर ऐसे तो आपको पता नहीं चल पाएगा, लेकिन भाई ये स्पीकर जो है काफ़ी हेवी है, वेट है इसमें, तो लगता है कि अंदर कुछ बढ़िया सा पार्ट्स पुर्जा लगाया गया है और लगाया भी गया। इसका साउंड क्वालिटी आपको तो सुना नहीं सकते हैं, बट हाँ ये जरूर बता सकते हैं कि भाई ये one of the best speaker है। अगर आप पच्चीस वाट के सेगमेंट में जाओगे तो ऐसे ऐसे कम प्राइस में भी बहुत सारे स्पीकर अवेलेबल है, लेकिन भाई हमने सब सुना, इसका साउंड जो है अलग लेवल का है। वैसे साउंड सुनाने से पहले आपको ये बता दें कि भाई इसमें अड़तालीस सौ एम एच का बैटरी है, जिसको फुल चार्ज होने में चार घंटा लगता है और लगभग तीस घंटा का बैटरी बैकअप देता है। और जब हम इसको ऑन किए थे तो सत्तर परसेंट बाय डिफॉल्ट दोनों में बैटरी था, और बहुत यूज करने के बाद भी दोनों को पेयर करके हम लोगों ने बजाया है, सब कुछ किया है, तो भी हम बोलेंगे भाई साठ परसेंट बैटरी बचा हुआ था। अभी भी इसमें साठ परसेंट बैटरी बचा हुआ ही होगा। इसमें ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट थ्री है और करीब हंड्रेड फीट डिस्टेंस से भी आप इसको प्ले कर सकते हो ओपन एयर में। इसका एक और चीज़ काफ़ी अच्छा लगा, अगर आप पूल वगैरह में जाते हो तो भाई इसमें I P sixty seven का सर्टिफिकेशन है, तो आप आराम से स्प्लैश प्रूफ इसको कह सकते हो। वैसे अगर आपको साइज का आइडिया लेना है तो ये मेरा स्पीकर है, ये मेरा एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा है जिसमें छोटा सा कवर भी लगा हुआ है, तो इसके जितना इक्वली आता है। एंड दूसरा ये कि अगर आप पीछे से देखोगे इसको तो कुछ इस तरीके से ये दिखता है, इतना ही साइज़ है। आपको आइडिया के लिए हम ये दिखा दिए, बट ये चीज़ ध्यान रखना, ये पाँच सौ छः सौ ग्राम इसका वेट है, क्योंकि भाई इसमें बैटरी भी बड़ा है और स्पीकर का जो मैग्नेट्स है वो बहुत पावरफुल है। तो सबसे पहले हम इसका साउंड सुनाते हैं, दोनों को कर देते हैं हम ऑन, और भाई दोनों स्पीकर को हम ऑन कर चुके हैं। ऊपर में एक शेयरिंग मोड है, मतलब दोनों डिवाइसेस को पेयर करने के लिए है। दोनों डिवाइस में हम जैसे ही इसको पेयर,
Stereo mode.
Right channel.
एक राइट चैनल बन गया, एक लेफ्ट चैनल बन गया। जैसे कि हम बताएं कि भाई पहले से ये हम लोगों का कनेक्टेड था तो वो ऑटो कनेक्ट हो गया। आप इसको कनेक्ट करना है तो ऊपर में दोनों बटन को प्रेस करोगे, थोड़ा देर वेट करोगे, अपने आप पेयरिंग हो जाता है। ये टी डब्ल्यू एस जैसा काम करता है, आप एक को इधर रखो, एक को इधर रखो एंड मजा ले लो। तो इसमें एक और चीज़ काफ़ी तगड़ा लगा, इक्वलाइजर डायरेक्ट इनबिल्ट आपको दिया गया है, जिसमें हम एक बार प्रेस करते हैं तो इसका व्हाइट लाइट ऑन हो जाता है। व्हाइट लाइट का मतलब एक्स बी मोड, मतलब बेस मोड में चला जाता है। दूसरा बार प्रेस करोगे तो ये नॉर्मल मोड में जाता है, तो वो आप कस्टमाइज भी कर सकते हो। ऐसे इसका ऐप भी आपको मिल जाता है, ऐप में आपको सारा कंट्रोल है, बेस वगैरह कंट्रोल करने का, कस्टमाइज करने का ऑप्शन है, स्पीकर का फर्मवेयर वगैरह अपडेट करने का ऑप्शन है। वैसे हम बता दें कि इसका एक फर्मवेयर आया था, पहले हम लैग फील कर रहे थे, लेकिन अपडेट करने के बाद हमको ऐसा कुछ लैग वगैरह नहीं बिल्कुल भी फील हुआ। ऐप में आप सारा चीज कंट्रोल कर सकते हो, नेक्स्ट प्ले पॉज सब कुछ कर सकते हो। और इसमें कस्टमाइज करने का ऑप्शन है, इवन वॉइस का जो प्रमोट करता है, जैसे कि कौन पावर ऑन ऑफ का वॉइस हो गया, ब्लूटूथ पेयरिंग का वॉइस हो गया, वो सब चीज़ों का वॉइस को इनेबल डिसेबल कर सकते हो। तो ऐप का काफ़ी अच्छा सपोर्ट लगा हमको, यहाँ पे ऐप से आप अपडेट भी कर सकते हो। वैसे ये TRIBIT का दोनों स्पीकर जो है भाई आपका कॉलिंग वगैरह भी सपोर्ट करता है, आप बात बात भी कर सकते हो। वैसे आज के टाइम में इस पर बात ही कौन करता है, लेकिन हाँ ये सपोर्ट दिया गया है। आप कहीं बाहर हो तो पूरा वीडियो कॉल वगैरह पे अगर आपको बात करना है, काफ़ी लोग हैं साथ में, तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है आपका। तब इसको थोड़ा बजा के सुनाते हैं भाई। कनेक्ट करना बहुत ईजी है, ऊपर में ब्लूटूथ का बटन है, वो आप प्रेस करो, एक बार प्रेस करोगे वो आपका पेयरिंग मोड में चला जाएगा। उसके बाद फ़ोन में जाओ और फ़ोन में जो है TRIBIT StormBox Flow के नाम से ये आता है, कनेक्ट करो, सिंगल टैप करो और ये कनेक्ट होने का साउंड है। तो भाई बहुत अच्छा क्यूट सा साउंड है ये। तो भाई देखिए अभी सबसे पहले आपको क्या करना है, EQ मोड जो है आपको ऑन कर लेना है। इसमें हम व्हाइट लाइट वाला, मेरा फेवरेट वही है जो बेस मोड है वो आप कह सकते हो, हमको वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। ऐसा नॉर्मली अगर नॉर्मल में भी बजाएं तो ये काफ़ी अच्छा साउंड देता है। ऐसा आपको यहाँ तो पता नहीं चलने वाला, बट स्टिल हम आपको सुना रहे हैं। ईयरफोन लगा लो आप तो थोड़ा आइडिया मिल जाएगा। मेरा माइक पास में ही है।
बस तोहरे धियनवा हो मन झूमे नाची गावे।
तो भाई हम यहाँ पे फील कर पा रहे हैं जब दोनों स्पीकर एक साथ बजता है ना तो ये टी डब्ल्यू एस जैसा काम करता है, एक लेफ्ट चैनल और एक राइट चैनल की तरह। और इसका बेस जो है वो थम्पिंग बेस है, काफ़ी अच्छा फील होता है। अगर आप इसको खड़े करके रखोगे, इस तरीके से रखोगे, तो ये सबसे बेस्ट क्वालिटी का साउंड देता है। तो हम ऐसे ही रिकमेंड करेंगे, ऐसे आप इसको सुला के भी रख सकते हो, बट हम बोलेंगे कि इसको खड़े रखो और बेस्ट क्वालिटी का वहाँ पे साउंड देता है। बेस जो है इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से देखें, जिस प्राइस पे है और जितना बड़ा इसका साइज है, काफ़ी तगड़ा आउटपुट निकल के आता है। अगर आप बेस मोड बंद करके भी रखोगे तब भी जो है इसका साउंड जो है काफ़ी अच्छा आता है। एक बार फिर से हम प्ले करके आपको सुनाते हैं बेस मोड बंद करके।
तोहरे में बसी राजा हमारो परनवा रात दिन।
तो भाई ये स्पीकर जो हम डेफिनेटली रिकमेंड करने वाले हैं। नीचे हम डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक डाल दे रहे हैं। ये हम अमेजोन से परचेज किए थे 5999 में, और जिस प्राइस सेगमेंट में ये स्पीकर आता है, मेरा नेक्स्ट ट्रेवल पार्टनर भाई बनने वाला है। काफ़ी पसंद आया हमको स्पीकर, बिल्ड क्वालिटी से लेके हर चीज़ से लेके हमको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। तो भाई अगर आपको ये स्पीकर परचेज करना है तो नीचे जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाकर आप परचेज कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा।